हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल vidhikari में। दोस्तों, इस वीडियो में हम दहेज प्रतिषेध अधिनियम से संबंधित प्रश्न को देखेंगे। यह जो प्रश्न है यह मेंस के लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण है और इसके पहले जो दहेज प्रतिषेध अधिनियम पर जितने प्रश्न बनाए जा सकते हैं मेंस के एग्जाम के, खास करके उत्तर प्रदेश PCSJ की जो GS वाला पेपर है उसमें यह एक्ट शामिल है और उसमें जो है मेंस में जो प्रश्न पूछे जा सकते हैं इस अधिनियम से, उन सभी को हमने लगभग डिस्कस कर लिया है। और यह लास्ट वीडियो है, इसमें हम देखेंगे कि दहेज प्रतिषेध अधिकारी की नियुक्ति किस प्रकार से की जाती है, उसके कार्य क्या होते हैं, उसकी शक्तियाँ क्या होती हैं, तो इसे हम देखेंगे। और यह इस अधिनियम का अंतिम वीडियो है और इसके पहले और जो भी प्रश्न थे उनको हमने सॉल्व किया है, उनको डिस्कस किया है, हमारे पुराने वीडियो में आप देख सकते हैं। तो इसके लिए आप हमारे चैनल vidhikari पे जाइए, वहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इन सारे जो प्रश्न हैं उनके हल को आप देख सकते हैं। तो इसमें हम देखेंगे कि दहेज प्रतिषेध अधिकारी अर्थात Dowry Prohibition officer की नियुक्ति के संबंध में जो प्रावधान है वह किस धारा के अंतर्गत किया गया है और इस अधिकारी की नियुक्ति किसके द्वारा होगी, का, क्या जो है इसके कार्य होंगे, किस प्रकार की शक्तियाँ होंगी और किस तरह से इसका गठन किया जाएगा, तो इसी प्रश्न को हम डिस्कस करेंगे। तो आइए देखते हैं कि धारा आठ बी के अंतर्गत किस प्रकार के प्रावधान किए गए हैं। तो यह जो दहेज प्रतिषेध अधिकारी है इसकी नियुक्ति के संबंध में जो प्रावधान है यह दहेज प्रतिषेध अधिनियम के अंतर्गत उन्नीस सौ इकसठ में जो बनाया गया है, शुरू से नहीं थे बल्कि इसे उन्नीस सौ छियासी के द्वारा इस इसे जो है इस अधिनियम के अंतर्गत जोड़ा गया है, धारा आठ बी को जोड़कर। और इसके अनुसार राज्य सरकार उतने दहेज प्रतिषेध अधिकारियों की नियुक्ति कर सकेगी जितना वह ठीक सके, ठीक समझे। इसके अलावा वह उन क्षेत्रों का भी निर्धारण करेगी जहां पर ये जो अधिकारी हैं वह अपनी शक्तियों और अधिकारिता का प्रयोग करेंगे। और इसी के अंतर्गत खंड दो के अंतर्गत यह बताया गया है कि दहेज प्रतिषेध अधिकारी की निम्नलिखित शक्तियां और कर्तव्य होंगे। तो इसके शक्तियां ये होंगी या इसके ये कर्तव्य होंगे कि वह इस अधिनियम के उपबंधों का अनुपालन कराए और दहेज के लेन देन या इसके दुष्प्रेरणा या इसका मांगा जाना, इसको रोकने का उसका जो कर्तव्य है, और अपराध करने वाले व्यक्ति के विरुद्ध आवश्यक साक्ष्य एकत्र करे और ऐसे अतिरिक्त कार्य जो कि राज्य सरकार के द्वारा उसे सौंपे जाएं, और इस अधिनियम के अधीन बनाए गए नियमों में अगर कोई कार्य निर्दिष्ट किया जाता है तो ऐसे जो सब कार्यों का जो संपादन है या ऐसे कर्तव्यों का पालन जो है दहेज प्रतिषेध अधिकारी के द्वारा किया जाएगा। इसके अलावा राज्य सरकार ऐसे दहेज प्रतिषेध अधिकारी को पुलिस अधिकारी की शक्तियां प्रदान कर सकती है और वह इसका प्रयोग इस अधिनियम के अधीन बनाए गए नियमों के अधीन रहते हुए करेगा। तो इसी के अंतर्गत यह प्रावधान है कि धारा आठ बी के अंतर्गत कि राज्य सरकार जो है दहेज प्रतिषेध अधिकारी को पुलिस अधिकारी की भी शक्तियां प्रदान कर सकती हैं। तो वह किस प्रयोजन के लिए प्रदान करेगी, ताकि वह इस जो है अधिनियम के अधीन अगर कोई नियम है तो उन नियमों का पालन कराए और उन नियमों के अधीन रहते हुए अपनी शक्तियों का प्रयोग करे।
चौथा खंड है कि राज्य सरकार ऐसे अधिकारी के कार्यों में सहयोग करने के लिए एक सलाहकार बोर्ड की भी नियुक्ति करेगी, जिसमें पाँच सदस्य होंगे, अर्थात पाँच या उससे अनधिक सदस्य होंगे। ये अधिक है, पाँच से अनधिक सदस्य होंगे, अर्थात पाँच से अधिक नहीं होंगे। और इसमें जो है, जो पाँच सदस्य होंगे, इसमें कम से कम दो सदस्य जो है वह महिलाएं होंगी। तो इस प्रकार से इसका गठन किया जाता है। और यह जो प्रश्न है यह कंप्लीट हुआ कि जो दहेज प्रतिषेध अधिकारी है उसकी नियुक्ति कैसे की जाएगी, उसकी शक्तियाँ क्या होंगी, ये बहुत महत्वपूर्ण भी है और ये पूछा भी जा सकता है। तो आप जो है इस प्रकार से हमने इस एक्ट को कंप्लीट किया है। उसमें कोशिश किए हैं कि जो जितने वीडियो हों वह छोटे हों ताकि आपको देखने में सुविधा हो उसे कंप्लीट करने में। और इसी प्रकार के और भी एक्ट के वीडियो हम आपको जल्दी प्रोवाइड कराएंगे और इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और।